Friend, welcome back to my YouTube channel HelpMeet में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप sbi का योनो ऐप यूज कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जैसे आप अपने yono sbi ऐप पर अकाउंट रजिस्टर्ड करते हैं तो वहां पर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर otp नहीं आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे, आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। बस आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखें, तभी आप सही तरीके से अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे, फिक्स कर पाएंगे। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, अभी तक आपने चैनल को SCRIBE नहीं किया तो SCRIBE करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना है। ऊपर आपको सर्च बार में टाइप करना है yono sbi। ये रहा yono sbi का ऑफिशियल एप्लीकेशन। सबसे पहले आपको अपनी yono sbi ऐप को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद मोबाइल की सेटिंग्स पर जाएंगे। अब आपके फ़ोन में जितने भी सेटिंग्स हैं आपके सामने ओपन होके आ जाएंगी। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, ऐप्स में क्लिक करेंगे। अब आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स इंस्टॉल हैं सभी ऐप्स यहाँ पर ओपन होके आ जाएंगे। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आपका अपना मैसेज ऐप। मैसेज ऐप के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है, नोटिफिकेशन को यहाँ से अगर ऑफ है तो ऑन कर देना है। इतना करने के बाद थोड़ा सा नीचे जाएंगे, स्टोरेज में क्लिक करेंगे और क्लियर कैचे कर देंगे। इतना करने के बाद आपको बैक होके वापस आना है, नीचे आना है और yono sbi में क्लिक करना है। इसमें भी आपको करना क्या है, स्टोरेज में क्लिक करेंगे, क्लियर कैचे करेंगे, बैक होके वापस आएंगे, परमिशन में क्लिक करेंगे और यहाँ से सभी परमिशन को अलाउ करना है। खासकर एसएमएस और फ़ोन को आपको परमिशन अलाउ करने के बाद अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करेंगे और रिस्टार्ट करने के बाद अपने yono sbi ऐप को ओपन करेंगे। जैसे ही ओपन करेंगे यहाँ पर लिखा है you only need one banking, investing and shopping. इसके बाद आप जैसे ही अपना अकाउंट रजिस्टर्ड करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर otp आना स्टार्ट हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SCRIBE करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, take care.